Hello friends, welcome to my channel. और कैसे हैं आप सब? और अभी हो रहा है सुबह का टाइम और यहाँ पे देखिए कितना बड़ा ये पूरा बहुत बड़ा बड़ा मतलब खेत था। तो वही भैया यहाँ पे हल जोत रहे हैं और काफ़ी सारा था जो भैया ख़त्म कर चुके थे। और अभी मम्मी कुछ देर पहले आई हैं, करीब आधा घंटा हो गया है। और फिर उसके बाद अभी मैं आई हूँ और यहाँ पर देखिए मम्मी उधर साइड हैं और जो थोड़ा बहुत पत्ता वगैरह जो प्लास्टिक घास वगैरह था तो वही वो साफ़ कर रहे थे। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पे ना जितना भी भैया हल जोत रहे थे ना तो पूरा यहाँ पे जितना भी कीड़ा वगैरह थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा निकल रहा था तो पूरा ये मुर्गी वगैरह आके यहाँ पे खा रही थी। यहाँ पे देखिए कितना सारा मुर्गी आई हुई हैं। और जो छोटा छोटा होता है ना, चींटी की तरह थोड़ा सा लकड़ी में लगा रहता है वाइट वाइट क्या बोलते हैं उसको, वही ये लोग खा रहे हैं ढूंढ ढूंढ के। और अभी मिलेगा बस, और जब हल जोतते हैं ना तो तभी पूरा मिट्टी पूरा हल्का हो जाता है ना तो तभी मिल जाता है उनको तो वो सब आके खा लेते हैं मुर्गियाँ वगैरह। और अभी यहाँ पे देखिए हल जोतने के बाद थोड़ा सा बच गया था, फिर भी यहाँ पे मम्मी बोली थी कि प्लेन कर दो, हम लोग काम जो है वो स्टार्ट कर देंगे। और यहाँ पे थोड़ा सा छोड़ दिए हैं देखिए, तो इसी वजह से भैया उधर पूरा मिट्टी को प्लेन कर रहे हैं मतलब कि पूरा सब पूरा प्लेन कर रहे हैं ताकि हम लोग जो कल कर रहे थे ना, कल तो नहीं परसों मैं जो वीडियो अपलोड की थी, दिखाई थी, तो पहले प्लेन करते हैं, लेकिन प्लेन जब कर रहे थे तो तब तो हम लोग नहीं थे। मैं पूरा जो कपास कैसे स्टार्टिंग करते हैं वही बस दिखाई थी। तो यहाँ पर देखिए पूरा प्लेन किया जाता है पहले मिट्टी को, और जब प्लेन हो जाता है तो फिर उसके बाद हम लोग रस्सी जो है प्लास्टिक वगैरह लगाया हुआ था वो रस्सी, उसी से फिर नाप नाप के फिर उस पर खद डालते हैं। और फिर थोड़ा बहुत खद डालने के बाद डीएपी डालते हैं। और हम लोग तो इस बार वैसे भी खद नहीं डाले थे। और अभी यहाँ पे देखिए भैया एक एक बार ना मतलब कि उस पे चढ़ के उसको प्लेन कर रहे हैं, क्योंकि ऊपर नीचे गड्ढा ऐसे टाइप का था ना, तो इसी वजह से। और देखिए पूरा प्लेन हो गया है इधर साइड। इसी तरह सारे साइड में प्लेन कर लेंगे और मैं फिर दिखाती हूँ आपको। और अभी यहाँ पे देखिए पूरा प्लेन हो गया है ना, उधर साइड पूरा प्लेन हो गया है। तो अब बस हम लोग काम स्टार्ट कर देंगे। और यहाँ पर देखिए इसी को हम लोग पूरा सीधा करके पकड़ लिए हैं।
रस्सी
और अभी जिस जिसमें प्लास्टिक लगा है उसी के नाप से ही सीधा पूरा थोड़ा बहुत डीएपी डालते जाएँगे। और हम लोग ना इस बार गड्ढा नहीं खोद रहे हैं क्योंकि बहुत टाइम लग जाता है उस पर और उतना ज़्यादा लोग भी नहीं है, उतना चाहिए होता है तो उतना ज़्यादा लोग नहीं है। तो इसी वजह से यहाँ पे देखिए थोड़ा थोड़ा करके जितना भी प्लास्टिक लगा हुआ है उसी के हिसाब से थोड़ा थोड़ा जगह छोड़ के स्टॉप स्टॉप उसी तरह ही डाले हैं। और अभी यहाँ पर देखिए जो डीएपी जिस जिस जगह पे स्टॉप स्टॉप करके डाला गया है ना, उसी डी डीएपी के साइड में जितना भी थोड़ा बहुत मिट्टी है उसको मैं पूरा एक ही जगह इकट्ठा करूँगी और ढक दूँगी। डीएपी का जो सार है वही को, उसी को ढक दूँगी और धीरे धीरे करके इसी तरह ढकते जाऊँगी। हर एक पूरा खेत में जितनी बार हम लोग लाइन पूरा रस्सी किए थे और फिर जितनी बार जितनी बार ये खाद और डीएपी जो भी है वो डाले थे तो उतना ही हम लोग को इसी तरह मिट्टी इकट्ठा करके डीएपी को ढकना है और उसी तरह ही पूरा सारा कंप्लीट करना है। अभी तो सही से नहीं दिख रहा होगा, मैं पूरा क्लोज से बाद में दिखाऊँगी आप सभी को। और आज का जो ब्लॉग है वो ना बहुत मतलब ज़्यादा टाइम का नहीं होगा, बहुत कम टाइम का होगा, क्योंकि सुबह से मैंने कोई भी वीडियोस क्लिप नहीं बनाया है, क्योंकि सुबह से कुछ काम नहीं की थी। सही बोलूँ तो कुछ भी काम मैं सुबह से नहीं की थी। जैसे ही उठी हूँ तब से मतलब उठ के ब्रश व्रश करके फिर बाहर झाड़ू लगा रही थी और मम्मी फिर बोली, मम्मी उठ गई थी और चाय बना रही थी और फिर मम्मी बोली कि और कुछ मत करो, तुम जाओ दुकान पे और हम कर रहे हैं। और वैसे भी पापा और भैया तो सुबह उठ के आ गए थे यहाँ पे हल जोतने के लिए और दुकान पे कोई भी नहीं था, तो इसी वजह से हम भी दुकान पे चले गए थे और मम्मी चाय बना के फिर खाना वाना बना ली थी और हम लोग सुबह खा के फिर यहाँ पे आ गए थे। और सुबह कुंदरू वगैरह था और कपड़ा कुछ था तो वो मैं बस धो के यहाँ पे आ गई थी खाना खा के, बस उतना ही। तो आज का जो ब्लॉग है उस पर बने रहिए और सही बोलूँ तो कुछ भी काम नहीं की थी मैं। और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और मेरी वीडियो को रोज़ देखना चाहते हैं तो बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। और हम लोग कपास करते हैं ना तो गांव में बहुत सारे लोग करते हैं, हम ही लोग नहीं, बहुत सारे लोग करते हैं, क्योंकि हम लोग धान और मूंग और दाल वगैरह जितना भी जिसकी भी खेती होता है, मूंगफली वो सब जितना भी होता है ना, पहले करते थे, लेकिन अब वो सब ज़्यादातर नहीं करते, बहुत कम करते हैं, क्योंकि कपास बहुत, कपास से पूरा बहुत ज़्यादा मेहनत भी लगता है, उसी तरह हम लोग को उसका मेहनत का फल भी मिलता है। तो इसी वजह से गांव में ना बहुत सारे लोग कपास ही करते हैं हम लोग, क्योंकि थोड़ा ज़्यादा मतलब अभी खुद को ही देखना होता है कि हाँ ये थोड़ा सा करेंगे तो थोड़ा ज़्यादा पैसा मिलेगा या ऐसे करके खुद का ही देखना होता है। तो इसी वजह से चाहे जितना भी मेहनत लगे, चाहे धान हो, मूंग हो या जो भी हो, मूंग का जो दाल होता है वही वाला जो भी हो मतलब कि जल्दी वो तो हो जाता है। हम लोग ऐसे थोड़ा बहुत ऐसे छींटा, छींट के पूरा वो करके पूरा हो जाता है, लेकिन कपास में ना बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है। आप लोग सोच नहीं सकते, जिनके घर पे ये करते होंगे उन्हीं को पता होगा। पूरा हाथ से पैर, पूरा मुंडी से नीचे तक पूरा लेके, पूरा पैर तक लेके ना पूरा दर्द होने लगता है। बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है इस पे, जो करते हैं उनको पता होता है। और हम लोग ना एक दिन पूरा सुबह जाते हैं और पूरा शाम को आते हैं। तो जब सोते हैं रात को और सुबह उठते हैं ना तो पूरा हाथ पैर इतना दर्द करने लगता है कि बोलिए ही मत, पूछिए मत, इतना बहुत ज़्यादा दर्द करने लगता है। बट ये हम लोग हर साल करते हैं कपास की खेती और मेरे गाँव में भी काफ़ी लोग करते हैं इसकी खेती। और एक चीज़ है जिस पे ना बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है। अभी आगे वो आएगा जब मतलब कपास हम लोग बीज डालेंगे मिट्टी पे और फिर जब उसका पत्ता चार पांच निकलेगा तभी मैं बताऊंगी और दिखाऊंगी भी। और यहाँ पे देखिए पूरा ये मैं लाइन लाइन करके पूरा इतना कर चुकी हूँ और फिर अभी क्लोज से भी मैं दिखा देती हूँ आपको। तो यहाँ पर देखिए ये जो है ना डीएपी, उसको इसी तरह चारों चारों साइड से उसका मिट्टी लेके उसी तरह ही उसको ढकना है, उसी तरह ही ढकते हैं क्योंकि इससे ना एक तो ढक डीएपी ढक तो जाता है और मिट्टी में भी मिल जाता है। और फिर उसके बाद जो हम लोग बीज इस पे लगाते हैं ना तो उस, उसके लिए भी हेल्प हो जाता है कि हाँ थोड़ा सा मिट्टी ज़्यादा होता है तो उसका जो जड़ है वो नीचे भी पकड़ लेता है। क्योंकि इसी तरह अगर प्लेन मिट्टी रहेगा और उसी पे लगाएंगे तो उसका जड़ सही से नहीं पकड़ पाएगा। इसी वजह से हम लोग थोड़ा थोड़ा करके इसी तरह मिट्टी पूरा इकट्ठा करके ही उसके बीच में हम लोग बीज लगाते हैं। तो उसी तरह ही। और यहाँ पर देखिए पूरा जितना भी डीएपी डाला गया है स्टॉप स्टॉप करके पूरा आगे आगे उतना, उतने पे ही हम लोग इसको इकट्ठा करेंगे मिट्टी। और इसको ना हम लोग पुट बोलते हैं, पुट नाम है उसका, हम लोग पुट बोलते हैं। तो बस ये जितना भी है ना ये सारा ख़त्म करने के बाद फिर मैं आपसे मिलूँगी। तो अभी के लिए ब्लॉग पे बने रहिए। और अभी यहाँ पे देखिए पूरा सारा खेत का जितना भी था सारा हम लोग ख़त्म कर दिए थे।
इधर साइड का भी और इधर साइड का भी जितना भी था, काफ़ी टाइम लग गया था। हम बोल रहे हैं ना, सुबह से दस बजे से गए थे और शाम को पाँच बजे फिर वापस घर आए हैं। और यहाँ पे देखिए बारिश के वजह से पूरा मिट्टी भी गीला हो गया था और जल्दी जल्दी हो ही नहीं रहा था। जो फावड़ा होता है ना, उस पर पूरा चिपक जा रहा था। और यहाँ पे देखिए पूरा लाइन लाइन से जितना भी दिख रहा है ना, सारा फूट किया गया है पूरा अच्छे से पूरा। और फिर कल बीज लगाना है तो मैं कल शेयर करूँगी बीज कैसा होता है, जो नहीं देखे हैं उनके लिए। और अब यहाँ पे देखिए मैं खेत से आ गई थी और बारिश भी बहुत हो रहा था ना तो पूरा भीग गया था बाल वाल वगैरह और पैर भी पूरा कीचड़ कीचड़ हो गया था। उसी से ही हम लोग भीगते भीगते उधर कर रहे थे। और अभी मैं घर आ गई थी और नहा के अभी खाना बना रही हूँ। और खाने में उधर साइड में दाल लगा लगा रही हूँ, जो मसूर का छिलका वाला दाल होता है ना मसूर का, वही वाला उधर बॉईल होने के लिए रख दी हूँ। और इधर थोड़ा सा चाय गर्म होने के लिए रखी हूँ क्योंकि भूख लग रहा था मुझे और खाना भी नहीं खा सकती। अभी तो पाँच, साढ़े पाँच बज रहे खाऊँगी तो फिर रात को क्या खाऊँगी इसी वजह से। और अभी मैं कुछ भी खाना नहीं खाऊँगी। खाना तो वैसे भी था लेकिन नहीं खाऊँगी मैं खाना। और उधर साइड कुकर भी थोड़ा सा पानी गर्म होने के लिए रख दी थी और उसके बाद मैं दाल डाल दी हूँ उस पर और अभी थोड़ा सा नमक डाल दी हूँ। और इधर साइड चाय गर्म हो गया था तो फिर निकाल दी हूँ चाय और गर्म पानी करने के लिए उधर डाल दी हूँ और उस पर थोड़ा सा नमक डाली हूँ क्योंकि आलू और अंडा बॉईल करना था। तो गर्म हो जाएगा तो फिर मैं आलू और अंडा दो जो है उसको डाल के फिर बॉईल करने लगूँगी। और उधर साइड मैंने आज टमाटर नहीं डाला था, भूल गई थी मैं, टमाटर नहीं डाल पाई थी।
तो अभी मैं घर आ गई हूँ और यहाँ पे देखिए भूख बहुत ज़्यादा लगी थी तो इसी वजह से मैंने थोड़ा सा चाय गरम किया हुआ है और उसी को पीऊँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा भूख लग रहा है। और इसके साथ यहाँ पे देखिए ये टोस्ट है, टोस्ट तो वही खा लूँगी। और अभी तक मम्मी पापा नहीं आए हैं, मैं आ गई थी, खाना बनाना था मुझे तो इसी वजह से। तो और बारिश में भीग भीग गई थी पूरा, मेरा पूरा बाल भी गीला है अभी तक, पहुँच के बस उसी तरह हूँ।
और अभी उधर थी और लाइट चली गई तो यहाँ पे खिड़की के पास आई हुई हूँ और बाल भी पूरे गीले हैं। तो बस आज का ब्लॉग मैं यहीं पे ख़त्म कर रही हूँ। और ब्लॉग अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और फिर मिलेंगे कल और एक अच्छे से और नए वीडियो में। तो तब तक के लिए बाय, टेक केयर, घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए और कोरोना से बच के रहिए। वैसे तो फ़िलहाल अभी थोड़ा सा कम भी हो गया है, फिर भी ध्यान रखिए अपना। फिर मिलेंगे कल, तब तक के लिए बाय बाय।